दोस्तो आज हम खड़े हुए हैं रिति सिदी फर्स्ट में बने हुए एक बहुत ही सुन्दर और विशाल भवन के आगे इसकी जो लोकेशन है आप देख सकते हैं आसपास के सभी घरों को और साथ में ही आपको यहां पे कुछ ही चंद कदमों की जूरी पर यहां पे आपको आपको लेकर चलता हूं इसके अंदर जैसे हम एंटर करते हैं हमें बहुत ही सॉलिट गेट देखने हो मिलता है इसके साथ ही हमें यहां पर एक आठ फुट उचा गेट मैस्टोर देखने हो मिलता है जिसकी उत्सूरती को यह एंट पीस यह हैंडल और भी चार्चार दराता जैसे हम घर से निकलें तो अपने हिस्ट अपने भवान को याद करके निकलें और जैसे हम धर को अंदर आएं तो अपने भवान को याद करें मुझे लगता है इसी कंसेट को देखते हुए यह मंदिल यहां पर बनाएं बहुती स्पेशेस लोपी यहां देखने को मिल्पी है जहां पर इस लोपी की सुन्दता को पढ़ाता होगा यह जो जूमर आपको देखने को मेरेग जानका दोस्तों इस रवे में आपर आएं बड़ा सा जो वासेट है वो यहां कर दख सते हैं सामने आपको टीवी कमल्स लेते हो मिल जाता है और अब यहाँ थे हुए जरु बहुता है जहां पर प्रीमियम क्वाल्टी गिए जो समान का सेनेटरी का इस्तिवाल किया गया है अब बट्पे हैं हमारा पहले है शेहर करक्ष की तरह आप देख सकते हैं कि प्यों पी से बहुत अच्छा डिजाइन आप पर देखने हो मिलता है इसी के साथ ही हमें यहां पर एक डिजाइन पर पर आपको यहां पर देखने को मिलती है अब पर देखने को मिल्ले वाला है जैसी हम पीछे आपके हैं हौशी तो यहां पर भी एक बहुत ही स्पेस न अच्छा इस्तिमाल किया गया है यहां पर एक बहुत ही स्पेसियस तर्मीना दी गई है जिसे आप स्टोर के रूम में इस्तिमाल कर सकते हैं पर देखने को मिलता है जिसकी सुद्र का वह एक है चांट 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 आते हैं जो किछन है और मोडूलर किचन है तर्च के साथ आपको यहां पर देखने को मिलता है यहां पर भी स्पेस का काफी अच्छा इस्तेमाल गया है इसी के साथ यह आपको प्रिंस्टोर्ट ब्लैंग की चिमनी एक बहुत अच्छी चिमनी देखने को मिलती है इसी के साथ जो यहां पर आपको पेंट्री देखने को मिलता जाती है इसाथ भी यहां पर आपको आपको ऑजनी माइक्रोबैम के लिए बीच जगा दी गई है जो आधोने किचन में उपना चाहिए वो सब यहां पर पहले से ही उपलत्त है इस दरह अधर में तूसरे शाइ अच्छा पेस्ट लिपेशिंग अब है अब अब यूनिक डिजाइन देखें वो मिलने वाला है यूनिक अधिक का डिजाइन देखें वो मिलने वाला है दोस्तों इसके साथ ही यहां पर मैंट्री नेशिक आपने अच्छा नहां रखा लिया है और एक बात और यहां पर यहां पर दोस्तों मिल जाता है जोगी बाहर से आप अगर किसी गैस्ट को यहां पेंट्री दिना चाते हैं तो डिरेक्ट नहां पर आप बुला सकते हैं इस भर के पर दोस्तों जैसे हैं अपने पर जाने के लिए चटते हैं तो उमें एक चारीगिरी का बहुत अच्छा नमूना देख दो मिलता है एक बहुत अच्छी स्टीर की रैली देख देख दो मिलती है किसी के साथ दिए जो आपन ग्रेराइट यूज किया गया थे दोसंतकर नहीं पर हमोता है न पहुत अच्छी स्टी में फ्लैश्ड़ोंट इन से अच्हीं, अच्छी कोईनि के आंकि आप्यों धृत्रोंटी के प्लाइस, बोघ्वर प्देख देन को फिस अच्छी का भाइस कि अच्छी का इपántी के फ्लैश्स्थोर्स इंचलोट tremendous को यहां से भी हम पीछी जो बैक साइड में जगा देने को मिलता है इसे के साइड में बहुत अच्छा वांकरी का प्राइड के साथ बारिश के दिनों में जाता है हमें बैसे भी टाइम स्पेंट कर सकते हैं और बारिश के दिरों में आप चाय पीपोड़े का भी प्रोग्राम बना सकते हैं और मुझे इन्वाइट कर सकते हैं इसे के साथ ही आपको मैं दिखाना चाऊँगा हमारे घर से ही कुछ कतमों की दूरी पर हमें पार्क देखते को मिलता है जहां पर अपने बच्चों के साथ शाम्पू समय वितीत कर सकते हैं अपनी सेहत को भी तंजरुस्त रख सकते हैं अपने बच्चों के साथ चाई कोफी का प्रोग्राम रख सकते हैं छोटी सी पार्टी ओर्टनाइज कर सकते हैं पीछे हमें एक ग्रीन वियू देखने को मिलता है जो कि हमारी आखों को तो शुकून देता ही है इसे के साथ ही हमें औक सीजन भी भरपूर मात्रा में मिल जाती है जो कि आज के समय में बहुत जुरूरी है